आदर, सम्मान, अभिनंदन, आभार। नमस्कार देवियों सज्जनों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल अभिवाणी में और मेरा नाम है अभिषेक शर्मा। आज बात करेंगे 24 जून और 23 जून को होने वाले kaun banega crorepati 2023 Season 15 के Online Audition, री ऑडिशन या री रजिस्ट्रेशन के बारे में। दरअसल ये जो है री ऑडिशन है, री रजिस्ट्रेशन भी बोल सकते हैं इसको। तो ये रिकॉर्डिंग पहले सुना देता हूँ, बहुत से लोगों ने सुनी होगी, रिकॉर्डिंग सेम ही है पर जिन्होंने नहीं सुनी उनको सुना देता हूँ और बाकी फिर इससे जुड़े हुए आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस आंसर्स हैं उसके बारे में मैं बात करूँगा। और अभी तक आपको ये जानकारी होगी कि ये जो है 24 जून को है सुबह 11 बजे से, लेकिन नहीं, ये 23 जून को भी है। तो पहले जो है रिकॉर्डिंग सुन लेते हैं, फिर इसके बारे में मैं आपको और बताऊंगा डिटेल में।
इंग्लिश के लिए दो दबाइए। इस मोबाइल नंबर से KBC के लिए रजिस्टर किया गया है। मैं रजिस्टर करने वाले व्यक्ति से बात करना चाहती हूँ। यदि आपने रजिस्टर किया है तो एक दबाइए, यदि आपने रजिस्टर नहीं किया है तो दो।
यहाँ ध्यान रखना है, बहुत से लोगों की कॉल फिर कट रही है। जैसे पहले होता था कॉल आई कट गई, या एक दबाया दो दबाया कट गई, तो यहाँ भी कट रही है। अभी भी कॉलिंग आ सकती है, समय नहीं गया है, तो ध्यान रखना है यहाँ पर एक दबाना है।
Kaun Banega crorepati के ऑडिशंस के अगले दौर के लिए चुने जाने पर आपको बहुत बहुत बधाई। सोनी लिव ऐप पर 24 जून को होने वाले KBC online audition के अगले दौर के लिए आपको शॉर्टलिस्ट किया गया है। क्या आप Online Audition में शामिल हो पाएंगे? यदि हाँ तो एक दबाइए, यदि नहीं तो दो दबाइए।
यहाँ भी आपको ध्यान देना है, एक दबाना है, भले उस दिन आप फ्री नहीं हो, एक ही दबाइएगा, हो सकता है आप उस दिन जो है फ्री हो जाएं। और अवश्य समय निकालिएगा, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, बार बार नहीं मिलती है, तो आपको एक ही दबाना है।
धन्यवाद। अब आपको ऑडिशन से संबंधित जो सूचना दी जाएगी उसे ध्यान से सुने। कृपया ध्यान दें कि अपना पंजीकरण और सत्यापन पूरा करने के लिए आपको 24 जून 2023 को सुबह साढ़े दस बजे तक सोनी लिव ऐप में लॉगिन करना होगा। जीके परीक्षा सुबह 11 बजे शुरू होगी और देर होने पर आपको लॉगिन करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। एक बार जब आप जीके परीक्षा पूरी कर लेते हैं तो आपके स्कोर के आधार पर आपको ऑनलाइन व्यक्तिगत साक्षात्कार के दौर के लिए चुना जा सकता है। व्यक्तिगत साक्षात्कार के दौर पर विस्तृत निर्देश बाद में शॉर्टलिस्ट किए गए उपयोगकर्ताओं के साथ साझा किए जाएंगे। कृपया निर्देशों का बहुत सावधानी से पालन करें।
मैं आपको सूचित करना चाहती हूँ कि ऑडिशन और शो में आगे की भागीदारी नियमों और शर्तों के अधीन होगी, जो www.sonyliv.com पर है। किसी और स्पष्टीकरण के लिए आप हमें kbcresponse@setindia.com पर ईमेल भेज सकते हैं। एक बार फिर कृपया सोनी लिव ऐप डाउनलोड करना याद रखें और Kaun Banega crorepati online GK test के लिए 24 जून 2023 को सुबह साढ़े दस बजे लॉगिन करें। सोनी KBC टीम की ओर से मैं Kaun Banega crorepati में खेलने के लिए पंजीकरण करने के लिए आपको धन्यवाद देती हूँ। उम्मीद है कि आपसे जल्द ही मिलने का अवसर मिलेगा।
तो ये थी दोस्तों 24 जून 2023 को ऑनलाइन होने वाले ऑडिशन की रिकॉर्डिंग। इसमें रिकॉर्डिंग में आपने दो बातों पे ध्यान दिया होगा। कहा गया है कि साढ़े दस बजे आपको जो है ऐप में लॉगिन करना है, पर मैं कहना चाहूँगा आप दस सवा दस बजे कर लीजिएगा। और अगर आपकी ऐप जो है आपने अनइंस्टॉल कर दी है, बहुत लोगों ने कर दी है परेशान होके, तो आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल है तो प्ले स्टोर पर जाके या एप्पल का जो होता है आईओएस स्टोर, उस पर जाके आप अपडेट कर लीजिए। और फ़ोन को ऐप आपकी अच्छे से चले उसके लिए क्या करना है आपको, मॉर्निंग में ही अपने फ़ोन को आप जब भी, जैसे मान लीजिए दस बजे का समय है तो एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लें। और बीच में कॉल आए उसे कोई डिस्टर्बेंस ना हो, नेट का इशू ना हो, तो उसके लिए आप क्या करें, एयरप्लेन मोड या एरोप्लेन मोड या फ़्लाइट मोड लगा के और वाईफाई का कोई आपका डिवाइस हो, जियो फाइबर हो या जिससे अच्छी नेट कनेक्टिविटी आपको मिल जाए, तो वाईफाई के थ्रू आप जो है अपना Online Audition देना, उसको आप, आप उससे जो है आपको कोई भी समस्या नहीं आएगी। तो इसमें ये साढ़े दस कह रही हैं, पर आप जो है दस सवा दस बजे लॉगिन करके उसमें लॉगिन ही रहना, बाहर नहीं आना मतलब उससे। और ग्यारह बजे से आपका जीके टेस्ट होगा, उसके बाद ये कह रही हैं कि आप जो है लेट हो जाओगे तो उसके बाद आपकी एंट्री नहीं होगी। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे ग्राउंड ऑडिशन में आप गए थे तो उसमें था कि सात बजे गेट जो है बंद हो जाएंगे या नौ बजे बंद हो जाएंगे, उसके बाद एंट्री नहीं होगी, तो आपको जो है सात बजे से ही लाइन में लग जाना है या सात बजे आपकी एंट्री होगी। तो ये बिल्कुल ऐसा ही है। तो एंड मोमेंट पर कोई भी आपको प्रॉब्लम ना आए तो उस बात का ध्यान रखिएगा, फ़ोन रीस्टार्ट कर लीजिए। और जैसे मैंने आपको बताया कनेक्टिविटी के लिए कि एरोप्लेन मोड लगा के वाईफाई से कनेक्ट कर लीजिए और दस बजे से लॉगिन कर लीजिए और उसमें लॉगिन ही रहिएगा। नौ बजे के आसपास से आपको बैनर दिखाई देगा। अब ये बात करेंगे कि ये किन के लिए है। बहुत लोगों के प्रश्न थे। पहले तो ये कॉलिंग की बात मैं आपको बता देता हूँ।
इसमें ये ऐसा है कि ये अभी जो बात सामने आई थी ये उन्नीस तारीख को आई थी, उन्नीस जून 2023 दिन सोमवार। ये ऐसा था कि जैसे मान लीजिए कि कोई बात होती है, जैसे जंगल में आग लगती है ना तो बहुत तेज़ी से फैलती है। तो मान लीजिए उन्नीस तारीख को एक को कॉल आई, उसने दूसरे को बताया, दूसरे ने तीसरे को, ऐसे करते करते बात ये लोगों तक गई और लोगों को ये चीज़ पता चला कि हाँ ये कॉलिंग हो रही है। क्योंकि उससे पहले क्या है, लोग जो है निराश हो गए थे, उम्मीद छोड़ दी थी, बिल्कुल आशा छोड़ दी थी कि KBC से अब भी कॉल आ सकता है। उन्हें बस ये था कि जुलाई से ट्रिपल एफ़ के लिए कॉल आएंगी, पर ऐसा नहीं है कि ये 19 तारीख से ही कॉलिंग स्टार्ट हुई है। 16 या 17 से ये कॉलिंग स्टार्ट हो गई थी। उतनी तेज़ी से नहीं हुई थी जितनी 19 को हुई है। 19 को बहुत लोगों को कॉलिंग की गई है, इसलिए आप लोगों की जानकारी में आया। पर मुझे जो मैंने इतने दिन लगाए तो काफ़ी लोगों से जो है मैंने कंफर्म किया इस बात को, क्योंकि मेरे जो है अपने सोर्स हैं, मेरी अपनी रिसर्च रहती है, तो उसके लिए सब वेरीफाई करके, ऐसा नहीं है रिकॉर्डिंग मेरे पास आई है, रिकॉर्डिंग मेरे पास पहले ही आ गई थी, पर मुझे वेरीफाई करना था कि जैसे जो लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि कौन कॉल किसको आ रही है, सबको आ रही है, बहुत सारे प्रश्न अभी बात करेंगे। तो ये कॉलिंग जो है सोलह सत्रह से स्टार्ट हो गई थी, पर लोगों ने जो है होप छोड़ दी थी, तो वो सोच रहे थे कंपनी का कॉल है, क्योंकि आपने देखा होगा कि KBC से जब भी कॉल आती है तो स्पैम नंबर लिखा हुआ आता है, तो इसलिए लोगों ने ध्यान नहीं दिया और उनसे जो है कॉल मिस हो गई। उन्नीस तारीख को वही हुआ कि एक ने मान लीजिए उठा लिया और उनकी बात हुई, उनने दूसरे को बताया, तो फिर सबने ध्यान रखा फ़ोन का, लोगों के पास कॉल आई, सब नंबरों से उन्होंने उठाया, पता चला कि यार ये तो KBC का था। तो ऐसे बहुत लोगों के पास कॉल गई है सक्सेसफुली, उनकी बात हो गई, तो इसलिए उन्नीस तारीख को सबकी नज़र में आया। पर ऐसा नहीं है, कॉलिंग जो है सोलह सत्रह से ही स्टार्ट हो गई थी, हो सकता है पहले से हो गई हो, पर मुझे जो है सोलह सत्रह का मालूम चला था। आप लोगों के, आप सबके प्रश्न थे बहुत लोगों के कि ये कॉल आ किसको रही है, मैराथन की कॉलिंग है या ग्राउंड ऑडिशन की कॉलिंग है, वहाँ जो मतलब गए थे या नहीं गए थे उनकी कॉलिंग है। तो वो मैं बता देता हूँ आपको, ये मिक्स कॉलिंग है। कोई कह रहा है कि मैराथन की कॉलिंग है, तो जैसे कि मैंने KBC से जुड़े हुए अपने पिछले वीडियो में बताया था कि मैराथन वाले आपके साथ ग्राउंड ऑडिशन में आके चले गए। बहुत सी बातें इसमें ऐसी होती हैं KBC में या KSC में कि मान लीजिए मेरे पास कॉल आया, हम्म, KBC वालों ने मुझसे कहा कि ये बात अगर आपने किसी को बताई तो हम जो है आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे, तो मैं नहीं बताऊंगा ना किसी को, है ना। तो ऐसे ही उनसे कहा गया, ग्राउंड ऑडिशन वाले जो थे, मैराथन वाले जो थे ग्राउंड ऑडिशन में आए थे, मुश्किल से सौ ही जने थे, तो उनको बोल दिया गया कि किसी को बताया तो डिस्क्वालीफाई कर देंगे। मैं कह रहा हूँ मतलब ऐसा हुआ होगा या हो सकता है, तो वो नहीं बताएंगे ना। अब इतने हज़ारों लोग आए थे तो वो सौ जने को आप कैसे जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मैराथन वाले हैं, वो तो आप लोगों के बीच में आए, दे के चले गए। तो बहुत से लोग कह रहे हैं कि कॉलिंग उनको आएगी। अब मान लीजिए वहाँ पर इतने हज़ार लोग आए थे और लगभग डेढ़ सौ जने उनको चुने थे, डेढ़ सौ, दो सौ मान लीजिए। तो क्या आपको लगता है इतने हज़ार जनों में, इतने हज़ारों लोगों में इनको नहीं मिले होंगे? वो डेढ़ सौ, दो सौ जने मिल गए होंगे ना, फिर ये कॉलिंग करने का क्या मतलब बनता है? इसका मतलब इनको इनके मन के नहीं मिले। लोग आए पर जैसे इनको इनके मन के चाहिए वो नहीं मिले, क्योंकि ये हीरा चुनने निकले हैं और हीरा कोयले की खान में आसानी से मिलता नहीं है, है ना। तो इसलिए जो है फिर से ये कॉलिंग स्टार्ट हुई है। तो मैराथन वाली कॉलिंग मैंने आपको बताया था ऑलरेडी हो चुकी है, उन लोगों के ग्राउंड ऑडिशन हो चुके हैं। पर ये नहीं है कि मैराथन वालों ने मैराथन अच्छा खेला तो वो जो है ग्राउंड ऑडिशन में उनका जीके भी अच्छा हुआ होगा, या मान लीजिए जीके अच्छा हो गया तो उनका पीआई भी अच्छा हुआ होगा। बहुत सारी बातें मैटर करती हैं ना, केवल जीके और पीआई देने से मतलब नहीं है। पीआई आपका किस तरीके से हुआ, उनको पसंद आया नहीं आया, क्योंकि जो आपका पीआई लेने वाले थे वो कोई जज थोड़े ना थे, वो तो कंपनी के एम्प्लॉय थे। उनका काम था केवल आपका पीआई लेके आपकी बुकलेट की बातें पूछ के उसको रिकॉर्डिंग करके मुंबई भेजना। मुंबई में जो दो से तीन जजेस देखेंगे उनको पसंद आएगा, वो बोलेंगे टीम को, अपने कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव को कि आप लोगों को कॉल करके बुलाया जाए ट्रिपल एफ के लिए। तो इस तरीके से ये प्रोसेस होती है। तो ये बुलाया किन जनों को जा रहा है, मतलब कॉलिंग जो है किन लोगों को की गई है, तो मोस्टली ये उन लोगों को की गई है जो ग्राउंड ऑडिशन में नहीं जा पाए थे, यानी कि उनका सिलेक्शन हो गया था और उनको मुंबई बुलाया गया था, क्योंकि इस बार सबका मुंबई हुआ था ऑडिशन, तो उनको मुंबई बुलाया गया था अलग-अलग डेट में, जो कि लगभग छः दिन चला था, उन्नीस, बीस, इक्कीस और छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, यही शायद छः दिन चला था। तो उनको मुंबई में बुलाया गया था। हालांकि पहले शायद ये नौ दिन होना था और नौ हज़ार जनों का, पर हुआ ये छः दिन था। तो नौ हज़ार नहीं लगता है कि छः दिन में चुनना संभव है। तो ऑन जो ग्राउंड ऑडिशन के लिए सिलेक्ट हो गए थे पर मुंबई नहीं पहुंच पाए थे। मोस्टली कॉल जो है उन लोगों को की जा रही है। पर आपको सुन के बड़ा आश्चर्य होगा, और जो मुंबई जा चुके हैं, जीके टेस्ट भी दे दिया, पीआई भी हो गया और पीआई अच्छा हुआ, वो एक व्यक्ति बता रहे हैं उनके पास भी कॉल आई है और शायद उसी नंबर पे आई है जिससे वो मुंबई रजिस्ट्रेशन में गए थे, जिस नंबर से रजिस्ट्रेशन किया था, मुंबई गए, जीके टेस्ट हुआ, पीआई हुआ, उनके पास भी आई है, हैं। और एक उनके पास भी आई है कि जो मुंबई गए थे, जीके टेस्ट दिया था पर जीके टेस्ट अच्छा नहीं हुआ और लौट के बिना पीआई दिए घर आ गए, उनके पास भी आई है। और दो लेडीज़ हैं जिनसे मुझे मालूम चला, उनका सिलेक्शन हो गया था ग्राउंड ऑडिशन के लिए, पर किसी कारणवश वो मुंबई नहीं जा पाई थी। उन दोनों के पास सेम उन्नीस तारीख को कॉल आया था तीन बजे के बाद में।
आ, मतलब उसी दिन आया था मोस्टली लोगों को तो तीन बजे के बाद मालूम चला है कि हाँ कॉलिंग जो चल रही है तीन बजे चार बजे तो साढ़े तीन बजे के पास उनके पास जो लेडीज़ हैं फ़ोन आया था और उनको चौबीस तारीख की डेट दी गई है ग्यारह बजे जीके की। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया ना। और एक के पास सुनने में आया था मेरी जानकारी में कि उनको बोला गया था कि ये मतलब मैराथन वाली कॉलिंग है। मैराथन की मतलब किसी पर्सन ने बात करी, वो मुझे हालांकि जो रिकॉर्डिंग थी वो जेन्युइन नहीं लगी, फेक लगी, पर आ, वो मतलब उनको बताया गया। तो मान सकते हैं कि मैराथन में जो लोग उनको चुनने थे वो सौ जने भी नहीं मिले, तो उनको भी कॉल की गई। तो ये समझ सकते हैं आप मिक्स कॉलिंग है। अब रही बात वो जो कह रहे हैं कि हमारे पास आईवीआर कॉल आई थी और दो क्वेश्चन के हमने आंसर दिए थे, एक गलत था एक सही था, और उसके बाद आगे जो है मुंबई के लिए कोई कॉल नहीं आई, तो क्या उनको भी आ रही है? तो हाँ उनको भी आ रही है। तो ये इसलिए मैंने आपको कहा था स्टार्टिंग में कि ये जो है मिक्स कॉल है, मोस्टली किसको आ रही है, जिनका मुंबई में ग्राउंड ऑडिशन के लिए सिलेक्शन हो गया था पर किसी कारणवश नहीं जा पाए थे, एक नंबर उनको आ रही है। दूसरा जो मुंबई ऑडिशन में गए थे और जी के दिया था उसके बाद आगे नहीं दे पाए। अब इसमें किस कंडीशन पे वो कर रहे होंगे, मान लीजिए किसी का जी के अच्छा नहीं हुआ, मान लीजिए जो मैंने पढ़ाई करी, और ये लक मैटर करता है ना, भाग्य बहुत महत्वपूर्ण है यहाँ पर, क्योंकि ज्ञान सबके पास है, भाग्य सबके पास नहीं होता। तो मान लीजिए उनका भाग्य उस दिन साथ नहीं दिया, उनका दिन अच्छा नहीं था, तो उनके पढ़े हुए क्वेश्चन नहीं आए, पर जो उन्होंने बुकलेट में बातें लिखी थी वो बाद में जो इनकी टीम, क्योंकि बुकलेट तो आप सबकी वहाँ जमा हो जाती है, तो उनकी टीम ने बुकलेट पढ़ी होगी, उनको बहुत अच्छी लगी होगी, तो उनको कॉल किया कि इस व्यक्ति से जो है हमको टीआरपी अच्छी मिल सकती है, अच्छा हमको जो है एंटरटेनमेंट कर सकता है या कर सकती है, तो उनको कॉल की गई। भले वो मुंबई में ग्राउंड ऑडिशन दे आए पर जी के में रह गए। और एक जना जो बता रहे थे मुझे कि मुंबई गए थे, आ, मतलब उनसे मुझे मालूम चला कि मुंबई गए, जीके भी अच्छा हो गया, पीआई भी फर्स्ट क्लास हुआ बता रहे, फिर भी उनके पास कॉल आई है। और ऐसे भी मेरे को मालूम चला है कि एक लेडीज़ हैं, उनकी कोई दोस्त है, तो उनका भी 24 तारीख को है और उनके पास उसी नंबर से कॉल आया है जिस नंबर से उन्होंने रजिस्ट्रेशन किया था। तो यानी कि अगर किसी कोई कह रहा है कि हमने कई नंबरों से किया है तो हमारे पास कॉल आने के चांसेस हैं, तो ये कंपलसरी नहीं है कि आपने सब नंबर से, जैसे मान लीजिए दस जनों ने दो चार नंबरों से किया, तो अगर आपके पास किसी भी नंबर पे नहीं आई है तो उस पर कॉल आएगी। ये मस्ट नहीं है, ये कंपलसरी नहीं है कि आपने दस नंबर से किया तो तब किसी एक पे भी नहीं आई, अब किसी ना किसी एक पे आ जाएगी, ऐसा नहीं है।
जो ग्राउंड ऑडिशन तक जा चुके हैं, पीआई भी दे दिया, उनके पास भी आ रही है और नहीं आने को किसी के पास भी नहीं आ सकती। तो ये बहुत सेलेक्टेड लोग हैं, किस पैरामीटर पे उन्होंने सेलेक्ट करें ये कोई भी आपको नहीं बता सकता। मैं भी अपने मन से कुछ नहीं बोलता हूँ, जो भी मेरे पास ट्रस्टेड बातें होती हैं वही मैंने आपको सदैव बताई हैं, वही बताऊँगा। अपने मन से बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो जो सत्य है वो सत्य है। अब इसमें मान लीजिए जैसे किसी ने कहा कि उनने दो नंबर से किया, एक नंबर से वो मुंबई तक ग्राउंड ऑडिशन दिया है, पर मान लीजिए सिलेक्ट नहीं हुए, अब उनके पास दूसरे नंबर पे कॉल आ गई, या मान लीजिए मुंबई में वो पीआई दिया है, है ना, या दिया आई, अब उनके पास कॉल आती है, तो उसमें आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए इसमें पहले आपका जीके टेस्ट होगा, बीस नंबर का होगा, बीस क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए केवल आपको 20 से 30 सेकंड मिलेंगे, जहाँ तक है 20 सेकंड मिलते हैं। ऐसे ही अभी कौन होनहार करोड़पति के ऑनलाइन ही सब हुआ था रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन और वीडियो अपलोड, तो सेम वैसा ही होगा। तो उनको शायद 20 सेकंड मिले थे। 20 सेकंड में आपको क्वेश्चन भी पढ़ना है, चार उसमें आपको विकल्प दिए जाएंगे, उसको आपको सबमिट करना है। 20 सेकंड का टाइम होगा तो 15 से 18 सेकंड के बीच में कर दीजिए, 19 से 20 सेकंड में किया आंसर लॉक नहीं हुआ तो वो क्वेश्चन का आंसर आपका सबमिट नहीं होगा, फिर नेक्स्ट आ जाएगा, तो वो एक जो है माइनस हो जाएगा। हालांकि नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, पर अगर आपका 15 से अधिक स्कोर होगा तो आपके पास चांसेस रहेंगे सिलेक्शन के। आपका जीके टेस्ट इसमें अच्छा होगा ऑनलाइन वाला, ये मैंने आपको बता दिया, 20 क्वेश्चन और 20 सेकेंड एक क्वेश्चन का। तो मान लीजिए आपका जो है ग्यारह बजे स्टार्ट होता है तो ग्यारह पंद्रह ग्यारह बीस तक निपट जाएगा। तीन इसमें जो है सैम्पल क्वेश्चन होते हैं, यानी कि रिहर्सल के क्वेश्चन, वो आपको एक जो है प्रैक्टिस करवाएंगे कि आपके सामने इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे और उसके बाद आपको इस तरीके से आंसर देना है। तो वो तीन के जो है आपको नंबर नहीं मिलेंगे, केवल वो आपका एक रिहर्सल होगा। तो तीन क्वेश्चन वो आएंगे, उसके बाद मेन आएंगे बीस क्वेश्चन। जब आपका जीके स्कोर अच्छा होगा उसके बाद ये KBC की टीम आपको सेलेक्ट करेगी। उसके बाद जो सिलेक्ट किए जाएंगे उनका फिर पर्सनल इंटरव्यू होगा, यानी कि व्यक्तिगत साक्षात्कार। वो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स से हो सकता है या कोई और ऐप पर, वो ऐप कैसे चलाते हैं, कैसे लॉगिन करना है, उसमें आपको अपनी आईडी पहले से बना के रखनी है। उसका वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगा। मैंने कौन होनहार करोड़पति के समय आप सब लोगों की हेल्प के लिए बनाया था। तो वहाँ पर आपके जो है उस पर आपका Online Audition होगा, या हो सकता है किसी ऐप या वेब पर हो, वो बाद में आपको बता देंगे, उसकी आपको टेंशन नहीं लेनी है। जीके टेस्ट कैसा होगा, टफ होगा, हार्ड, तो यहाँ बात वही है कि अगर मुझे मान लीजिए आता है क्वेश्चन तो एक करोड़ का भी मैं इजी से आंसर दे दूंगा, और नहीं आता है तो मुझे एक हज़ार वाले पेशेंट पे भी लाइफ लाइन लेनी पड़ सकती है। तो टफ हार्ड कुछ नहीं होता है, केवल हमें आता है तो ईजी है, नहीं आता है तो हार्ड है, बस ऐसे समझिए।
तो अगर आपके पढ़े हुए आ गए तो आपके लिए ईजी है और बिना पढ़े आए तो बहुत हार्ड है है ना। तो बस ये मैटर करता है, ईजी हार्ड के चक्कर में मत पड़िए, परेशानी होती है वरना। तो ये आपका हो गया। उसके बाद आपका जो भी सिलेक्ट होंगे उनका पीआई होगा और पीआई जैसे वही आपसे आपके बारे में पूछना, बातें करना, और वो आपका जितना अच्छा होगा उसके बाद डायरेक्ट जो है आपको फिर ट्रिपल एफ में जाना होगा, मुंबई बुलाया जाएगा, डेट दी जाएगी और उसके बाद फिर आप ट्रिपल एफ, और आपका अच्छा रहा ट्रिपल एफ तो आप ट्रिपल एफ या triple T, triple test means, तो उसके बाद आप हॉट सीट तक जा सकते हैं। तो ये प्रोसेस है पूरी और ये मैंने आपको सब डिटेल्स बता दिया। आशा करता हूँ आप सबके प्रश्न उत्तर मिल गए होंगे, क्योंकि रिकॉर्डिंग तो बहुत लोगों ने सुन ली थी पहले से, पर बहुत लोगों के प्रश्न थे, मैं पढ़ रहा था अलग अलग चैनल्स पे, अलग अलग मतलब लोगों के, तो उसमें यही था उनका कि मतलब प्रश्न की कॉलिंग आ किसको रही है। तो मैंने आपको बता दिया ना कि ये जो है मिक्स कॉलिंग है, कोई फिक्स पर्सन्स को नहीं आ रही है कि केवल मैराथन की कॉलिंग हो या केवल जो ग्राउंड ऑडिशन में नहीं जा पाए उनको कॉलिंग है। जिनके पास आईवीआर कॉल आई थी क्वेश्चन आंसर वाली पहले, उसके बाद ग्राउंड ऑडिशन का सिलेक्शन नहीं हुआ था, उनके पास भी आ रही है। जो ग्राउंड ऑडिशन में सेलेक्ट हो गए थे, ग्राउंड ऑडिशन नहीं जा पाए, उनके पास भी आ रही है। ग्राउंड ऑडिशन तक गए, जीके दिया, जीके से, से घर लौट आए, पीआई नहीं दे पाए, उनके पास भी आ रही है। जी ग्राउंड ऑडिशन में गए, जीके दिया, पीआई भी दिया, उसके बाद घर आ गए, उनके पास भी आ रही है। एक शायद मैराथन वाले के पास भी आई है, मैराथन का मेरे को कंफर्म नहीं है तो मैं अपने मन से नहीं बताऊंगा। तो ये सारे लोग हैं, सबके पास आ रही है, इसलिए मैंने कहा मिक्स कॉलिंग। 24 तारीख आपने सुना होगा, ये 24 तारीख की है, पर मुझे ये जो 24 तारीख को बात की गई है, जो कॉलिंग हुई थी 19 तारीख को सोमवार को, ये मुंबई वाले नंबर से हुई थी जिसमें plus nine one zero double two code लगा हुआ है। उसके बाद अभी परसों जो कॉलिंग हुई है 23 जून का जो है, यानी कि आज, ये जून, ये मैं 22 जून को वीडियो बना रहा हूँ, 23 जून को भी Online Audition है। ये भी शायद एक फ़ीमेल है और इनसे मुझे आज आज ही शायद मालूम चला है दिन में कि इनके पास कॉल आई थी। और ये जो आई थी ये यूपी वाले नंबर से आई थी, जिसमें ये शायद नोएडा का नंबर है, plus nine one one two zero. ये वाली तेईस तारीख वाली जो कॉलिंग आई है ये plus nine one one two zero से आई है। और जो उन्नीस तारीख को आई थी, जो बहुत लोगों की जानकारी में आया, वो मुंबई के कोड से थी, plus nine one zero double two. तो ये नहीं है कि चौबीस को ही होगा या तेईस को होगा, हो सकता है आगे भी हो, तो इसलिए फ़ोन का ध्यान रखिएगा। मैं कह रहा किसी भी नंबर से आ रही है, हर स्पैम नंबर को आप समझिए KBC का नंबर है, जो भी नंबर आए कोशिश करिए, प्रयास करिए, प्रयत्न करिए कॉल को पिक करने की।
फ़ोन को उठाने की। KBC का हुआ बहुत अच्छा हुआ, नहीं हुआ सुनने के बाद काट दीजिएगा, है ना, वो तो आपके हाथ में, नहीं उठाएंगे तो लॉस हो सकता है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, मिस ना करें। तो इसलिए तेईस तारीख को भी होगा ये Online Audition, चौबीस तारीख को भी होगा। बैनर जो है नौ बजे के आसपास देखने को मिल जाएगा, आ, पर लॉगिन वही कर पाएंगे जैसे अभी कौन होना है करोड़पति के भी कुछ दिन पहले Online Audition हुए, तो ये उनके हुए थे जो लेंस कार्ट का भी गोल्डन वीक चला था छः दिन, जिसमें क्वेश्चन का आंसर दे के ये डायरेक्ट पल है वो फिर हॉट सीट तक जा सकते थे। तो उन लोगों का भी कुछ दिन पहले हुआ था, तो वो बैनर मैंने भी देखा था, जब मैंने एंट्री करी तो मैं उसमें एंटर नहीं कर पाया। बड़ा अजीब इन्होंने डिज़ाइन किया है उस चीज़ को कि दिखता सबको है पर हर कोई उसमें अंदर एंटर नहीं कर पाता। केवल जिनके पास कॉल जाती है इन लोगों की, वही लोग उसमें जो है एंटर करके और अपना जीके टेस्ट दे सकते हैं। बाकी सब लोगों को बैनर दिखेगा, वो अंदर जाएंगे, उसमें सॉरी वाला मैसेज मिल जाएगा। तो आप ये तेईस तारीख को, चौबीस तारीख को चेक करिएगा मॉर्निंग में नौ बजे। बाकी तो लोग जो है अपना दस बजे लॉगिन कर लें जिनके पास भी कॉल आई है, और अपना ग्यारह बजे से जीके स्टार्ट हो जाएगा। अपनी तैयारी करते रहें, और जिनके पास नहीं आई है आगे भी आपको बहुत सारे अवसर मिलेंगे, चांसेस मिलेंगे KBC में जाने का। केएससी में भी चांसेस हैं, और ये KBC की बात हो रही है तो KBC में भी आपको चांस मिलेंगे। बस निराश मत होइए, आशा रखिए और अपनी तैयारी करते रहिए, क्योंकि पढ़ने को बहुत कुछ है, एक दिन में नहीं पढ़ पाएंगे, फ़ोन आ जाएगा तो, तो अपना ज्ञान का लेवल बढ़ाइए, जिससे आप वहाँ पर अपने को, जैसे मैं कहता हूँ, अपने व्यक्ति जितना अधिक ज्ञानवान उतना अधिक धनवान, तो अपने को ज्ञानवान बनाइए जिससे आप वहाँ पर जाके अधिक से अधिक धनराशि जीत सकें। जो भी करंट में ट्रेंडिंग वर्ल्ड अफेयर्स हैं, न्यूज़ आती है, उससे अपडेट रखें, और बाकी पुराना जो पढ़ रहे हैं, जहाँ से भी तैयारी कर रहे हैं वहाँ से भी करते रहें। बाकी मैं भी वीडियो बनाता हूँ कौन होना है करोड़पति की, तो उसमें हर जो ऑप्शन होता है उसके बारे में डिटेल में बताता हूँ। अमेज़ोन के कोई इसके बताता हूँ, बनाता हूँ वीडियो, उसमें भी आपकी जीके अच्छी हो जाएगी अगर आप पूरा देखेंगे तो उसमें भी आपकी जीके बहुत अच्छी हो जाएगी। बाकी जहाँ से तैयारी कर रहे हैं करते रहिए। अपना फ़ोन का ध्यान रखिए जब तक KBC का पूरा सीज़न नहीं हो जाता है, कौन होना करोड़पति का सीज़न नहीं हो जाता है, फ़ोन का ध्यान रखिए। जो भी फ़ोन आए आपको रिसीव करना है, कभी भी फ़ोन बंद मत रखिए, रिंगिंग पर रखिए। तो ये थी बात इससे जुड़ी हुई। Kaun Banega Crorepati 2023 Season 15 के Online Audition होने वाले, जो कि 23 जून और 24 जून 2023 को होंगे। बाकी आगे भी डेट बढ़ सकती है, अभी फ़िलहाल 23 और 24 कंफर्म है। 24 बहुत ज़्यादा कंफर्म है और 23 भी कंफर्म है। 23 की मुझे केवल एक जने से ही सुनने को मिली है, वो बैनर दिन में चेक कर लेंगे हम, तो उससे हमको कंफर्म हो जाएगा। तो ये थी बात इससे जुड़ी हुई। आशा करता हूँ आपको अच्छे से बता पाया हूँ। अपना अपनों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पसंद रहें और सुनते रहें अभिवाणी भाई अभिषेक शर्मा। आपका दिनों जीवन शुभ हो। All the very best and best of luck friends. नमस्ते।